बाबा के पास बतन में भूग ले करके पहुँची बाबा ने एक द्रस दिखाया कि बहुत छोटे छोटे इस्थान है कोई छोटे से मंदिर दिखाई दे रहे हैं कोई थोड़ा तूटे हैं ऐसे बैराइटी प्रकार के इस्थान थे बाबा ने कहा कि बच्ची क्या देख रही है तो मैंने कहा कि ये तो कोई मंदिर दिखाई देता है कोई तूटा-पूटा इस्थान भी देख रहे हैं फिर एकदम से बाबा ने मदवन का पांडव भवन का कमरा एं मर्ज किया चारोधा में मर्ज किया बाबा ने बहुत अच्छी बास सुनाई आज बाबा ने कहा कि देखो बची कि बाबा के चारोधान पर बले साकर बाबा को अभी तुए पचास साल से भी उपर हो गए पर बाबा के इस्थान अभी भी सर्व बच्चों को वो सकास देने का वाइब्रेशन देने का सक्ती देने का ये इस्थान कारे कर रहे हैं और बच्चे भी दूर बैठे अभी अनभव भी करते रहते हैं भले अपने अपने इस्थान पर हैं पर फिर भी बाबा के कमरे का बाबा के इस्थान का अनभव बच्चे अभी भी कर रहे हैं उसी प्रकार बाबा ने दिखाया ये छोटे छोटे मंदिर जो थोड़े दिखाई दे रहे थे बाबा ने कहा कि बाबा के स्थान का बहुत मुल्ल है उसी प्रकार बाबा के अनने बच्चे भी जैसे की दादियां बाबा ने कहा ये दादियां भी जिस स्थान पर बैठकर जिस जगे बैठकर जो सर्व ड्रामन बच्चों की पालना की है टोली खिलाई है हर प्रकार की स्थूल सुक्षम पालना की है तो बाबा ने का वे भी इस्थान भी उस जगे भी सकती भर जाती है तो बाबा ने जो छोटे इस्थान दिखाए बाबा ने कहा कि इसी प्रकार जिस प्रकार बावा के जो बच्चे जिस स्थान पर भी रहते हैं जहां भी रहते हैं बले छोटी सी कुटिया भी क्यों ना हो पर बावा ने कहा कि उस स्थान पर भी आप बच्चों को ऐसी तपस्या करके ऐसे वाइब्रेशन बढ़ने हैं क्योंकि vibration ही बहुत बड़ा कार्य करते हैं तो बावा ने कहा कि जिस प्रकार शुरू सुरू में यग में बड़ों ने बावा ने दाधियों ने vibration की इतनी अच्छी बास सुनाते थे कि लोकिक में कभी किसी के घर जाते थे तो कभी किसके बिस्रे पर किसके खटिया पर नहीं बैठती थी क्योंकि वाइब्रेशन काम करती है उसी प्रकार आप ढ्रामन बचों के जो स्रेष्ट संकलप है स्रेष्ट कार तो है पर स्रेष्ट संकलप का सारा आधार है हमारे अपने कर्मों के उपर हमारे vibration के उपर तो बाबा ने कहा कि इसलिए कई जो इस्थान पर बैठे हैं बच्चे तो बाबा ने कहा कि इसलिए भक्ती में भी छोटा छोटा मंदिर बनाते है यथा सकती कोई टूटा होता है किसकी मूर्ती भी कैसी होती है पर बाबा ने कहा फिर भी दुनिया के लोग उनकी मानता दे के चलते हैं बले पहले छोटा बनाते फिर बढ़ा बनता है तो बाबा ने कहा कि भक्ती में जो यादगार चला रहो ब्यर्तने जाता है जिस प्रकार भक्ती में जो मंदरों की सीड़ी भगत बच्चे चड़ते हैं उस सीड़ी पर भी वो माथा टेक के चलते हैं क्योंकि उसमें भी एक तो नंगे पाव चलते कोई चपल पहन के नहीं चलता बाबा ने कहा कि आप बच्चों के कदम में पदम होते हैं और दुनिया के भगत बच्चे भी चपल उतार के इन सीड़ियों को माननेता देते हैं उनकी ऐसी स्रिष्ट भावना होती है तो बाबा ने कहा कि समय के अनसार आप बच्चे भी जिस इस्थान पर हैं जहां भी हैं उस इस्थान को भी ऐसे ही स्रिष्ट वाइब्रेशन बनाओ जो कोई भी कहीं से भी आता है एक दूसरे को भी ऐसे वाइब्रेशन जिस प्रकाव ब्यर्थ वाइब्रेशन आप बच्चों के नेगितिव लोगों के कार करते हैं तो आप बच्चों का काम है स्रिष्ट वाइब्रेशन देना सकाद देना जो जहां भी बैठे हैं जिस स्थान पर भी बैठे हैं बाबा ने का सभी ब्राम्मन बच्चों की बाबा के पास बहुत ही सिने भरी याद पहुंचती रहती है ऐसे कहते सभी के प्रित याद प्या लेते हुए नीचे पहुंचे गई ओम शालत